Hello everyone, welcome back to my channel dailycookingwithpayal. So guys, happy ganeshchaturthi. Ganesh ji का तो हमारे घर आ ही चुके हैं, उनके लिए प्रसाद आप बना ही रहे होंगे, इसीलिए मैं आपके लिए लाई हूँ झटपट बनने वाले सिर्फ दो इंग्रेडिएंट से बहुत ही टेस्टी modak की रेसिपी, जो कि बहुत ही हेल्दी है, टेस्टी है और बनाना तो बहुत ही आसान है। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। लास्ट तक मैंने बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स इसमें यहाँ पर शेयर करी। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे थ्री फोर्थ कटोरी गोले का बुरादा लिया है, जिसे मैंने घर पे ही बना करके तैयार किया है। आपके पास बाज़ार का हो तो आप वो ले सकते हो, और अगर नहीं है तो इसे घर में किस तरह बनाया जाता है उसकी रेसिपी मैंने वीडियो के लास्ट में शेयर करी है, आप वहाँ से देख सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पे आधी कटोरी कंडेंस मिल्क लिया था, जिसमें से मैंने आधी डाल दिया है और आधा बच गया, यानी कि हमने थ्री फोर्थ कटोरी गोले के बुरादे के साथ वन फोर्थ हमने यहाँ पे कंडेंस्ड मिल्क लिया है। कंडेंस्ड मिल्क घर में कैसे बनाया जाता है, इंस्टेंट रेसिपी उसकी मैंने यहाँ पे उसको भी लास्ट में शेयर किया है, आप वहाँ से देख सकते हैं। इसलिए वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा। अगर बाज़ार का है तब तो कोई देरी नहीं लगेगी, दो मिनट में ये बनकर के तैयार हो जाते हैं। बस अब इन्हें हम, क्योंकि इन्हें हम बिना mould के बना रहे हैं, अगर आपका mould है तो आप उससे बना ही सकते हैं ईज़िली, और अगर नहीं है तो आप इस तरह से उसकी बराबर साइज़ की बॉल्स बना लीजिए। अब हम इसे हल्को हल्का हल्का हाथों से इस तरह से देखिए फिंगर से हम इसे दबाते हुए ऊपर की तरफ पॉइंट बना लेंगे पहले एक। और यहाँ पे हमने यहाँ पे एक टूथपिक ली है, जिसकी हेल्प से हम इस पर इस तरह से लाइंस बना लेंगे। हल्के हाथों से ही कीजिएगा। ये देखिए modak हमारा बनकर के तैयार है। इसी तरह से हम अपने सभी modak बना करके रेडी कर लेंगे। ये देखिए अब मैंने यहाँ पे छः से सात धागे केसर के लिए हैं, जिसे मैंने थोड़े से दूध के साथ भिगो दिया था। इसी दूध को हम थोड़ा-थोड़ा इस पे डाल देंगे और इसमें से एक धागा केसर का, जो कि पूरी तरह घुला नहीं है, यही निकाल करके इस पे हम इसको डेकोरेट कर देंगे। आपके पास हो तो डेकोरेट करें, नहीं तो आप इस पॉइंट को स्किप भी कर सकते हैं। आप किसी और चीज़ से गार्निश कर सकते हैं। सो हमारे गाइस modak बन करके तो रेडी हो चुके हैं। आपके पास अगर बाज़ार का सामान है तो, तो इसे बनाना बहुत ही ईजी हो जाता है, और अगर घर का है तो भी बहुत ईजी है, क्योंकि इस, ऐसी झटपट रेसिपी मैंने इसके साथ शेयर करी है लास्ट में, आपको वो बहुत ही आसान लगेगी। उससे भी आप पंद्रह मिनट में दोनों चीज़ें तैयार करके modak हम बना सकते हैं या फिर किसी भी मिठाई में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए देखिए हमने यहाँ पे अब गोले का बुरादा हम बनाने के लिए यहाँ पे सूखे गोले लिए हैं, जो हमारे घर में पड़े ही होते हैं, रखे ही रहते हैं। इसके लिए यहाँ पे एक मोटा वाला ग्रेटर लेंगे और यहाँ पे गोले को हम इस तरह पे इसे ग्रेट करेंगे कि जो इसका ब्लैक पोर्शन है वो इसके ऊपर से हट जाए।
ये देखिए, क्योंकि अब गोला इवन शेप का तो होता नहीं है, इसलिए मैं इसे गोल गोल घुमा करके जहाँ से ये ईज़िली कर सकता है वहाँ से धीरे धीरे सारा ब्लैक पोर्शन इस पर निकालती जाऊँगी और जो रह जाएगा उसे पीलर की हेल्प से हम इस तरह से बिल्कुल साफ़ कर लेंगे। ये देखिए, मैंने इसी स्टेज पे इसे ग्राइंड कर दिया था, इसलिए गोले का बुरादा उतना साफ़ नहीं था, क्लियर नहीं था, लेकिन ये बिल्कुल क्लियर और साफ़ बनेगा। ये देखिए, क्योंकि हमने गोला बिल्कुल साफ़ कर लिया है। इस ब्लैक पोर्शन को आप हटा दीजिए, फेंक दीजिए। और अब हम इसे करेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। कट करने के बाद हम इसे मिक्सर के ग्राइंडिंग जार में लेंगे। टुकड़े थोड़े छोटे ही रखिएगा, ज़्यादा बड़े टुकड़े जल्दी से ग्राइंड नहीं हो पाते हैं। अब हम इन सभी टुकड़ों को ग्राइंडिंग जार में डाल करके ग्राइंड कर लेंगे। अगर आपका ग्राइंड एक बार में ना हो तो आप इसे एक बार चम्मच से चला करके दो से तीन बार में ग्राइंड कर लीजिए, बहुत जल्दी ये ग्राइंड हो जाता है। ये देखिए, है ना बिल्कुल सफ़ेद, बिल्कुल दूध जैसा साफ़, शुद्ध घर का बना हुआ नारियल का बुरादा हम बना करके घर में रेडी कर सकते हैं। अब मैं आपको यहाँ पे बताऊँगी कि इसे हम स्टोर करके कैसे रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है जिसे गर्म होते ही हम गोले का बुरादा, बस क्योंकि हमें इसे यहाँ पे कलर चेंज नहीं करना है बिल्कुल भी, बस हल्का सा गर्म हो जाए इतना ही। जैसे ही गोले का बुरादा हमें हल्का गर्म लगे हम गैस को ऑफ़ कर देंगे, जिसकी वजह से जैसे ये ठंडा होगा तो हल्का सा करारा हो जाएगा। अब आप इसे ठंडा होने पर एयर टाइट कंटेनर में भर करके रख सकते हैं, फ्रिज के बाहर भी रख सकते हैं और फ्रिज में रखेंगे तो, तो ये महीनों चलेगा और किसी भी मिठाई में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए कंडेंस मिल्क भी हमारा कितना स्मूथ बन करके तैयार हुआ है। इसे फ्रिज में रखने के बाद ये और भी ठंडा हो जाएगा। चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए मैंने एक ग्राइंडिंग जार लिया है जिसमें मैंने यहाँ पे 100 ग्राम मिल्क पाउडर लिया है, 50 ग्राम चीनी ली है, जितना मिल्क पाउडर उसकी आधी चीनी और उतना ही पानी, 50 एम एल मैंने यहाँ पे पानी लिया है। चुटकी भर बेकिंग सोडा डाला है, आपके पास बेकिंग पाउडर डाला है, अगर आपके डालना चाहें तो डालें, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि हम भगवान के प्रसाद के लिए बना रहे हैं। सोडा अगर आप पसंद ना करें तो स्किप कर दीजिए। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे जिससे ये स्मूथ हो जाएगा। आप चाहें तो ये सारा प्रोसेस आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, बस हम इसलिए करते हैं ताकि कोई भी लम्स उसमें ना रहे और काम हमारा जल्दी हो जाए। जार में भी जो रह गया तो उसमें तीन से चार चम्मच पानी डाल करके हम उसे भी इसी में पैन में ले लेंगे। अब हम इसे लगातार चलाते हुए गर्म करेंगे बॉयल आने तक, क्योंकि इसे बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। जैसे ही बॉयल आएगा ये पैन में लगने लगेगा और जैसे ही ये हल्का सा गाढ़ा होने लगे तो आप यहाँ पे एक छोटी चम्मच देसी घी डाल दीजिएगा। मैं यहाँ पे क्योंकि एकदम पैन में लग रहा था दिखा नहीं पाई, इसलिए अगर इसमें आपके चलाते हुए अगर पैन में लग जाता है और थोड़ा सा उसमें लम्स आ जाते हैं तो कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। जब इस जब ये बन जाए, हल्का सा थिक हो जाए, हम जैसे ही गैस ऑफ करेंगे इसे हल्का ठंडा होने के बाद आप इसे ग्राइंडिंग जार्स में डाल करके फिर से एक बार ग्राइंड कर दीजिए, जिससे ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा।
ये देखिए काफ़ी अब ये थिक होने लगा है। ठंडा होने के बाद क्योंकि ये और भी ज़्यादा थिक हो जाएगा, इसलिए थोड़े से रनी स्टेज पर ही इसे निकाल लें। अब मैं इसे भी, क्योंकि मेरे भी हल्के से लम्स आ गए थे, मैंने इसे ठंडा होने के बाद ग्राइंड कर लिया, जिससे ये बिल्कुल स्मूथ कंडेंस मिल्क हमारा बन करके रेडी हो गया है। देखा ना आपने, बिल्कुल पाँच मिनट में बन करके रेडी हो जाता है। ऐसे ही जल्दी से हमारा गोले का बुरादा बन जाता है, जल्दी से कंडेंस मिल्क बन जाता है और जल्दी से ही हमारे modak बन सकते हैं और चाहें तो आप कोई भी मिठाई बना सकते हैं। सो गाइज़, आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइएगा, ये आपको बहुत हेल्पफुल होगी। त्योहारों का समय है, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.